Om Shanti. Creator, director, principal actor Sangam युग पर आकर हम बच्चों को अपना बनाते हैं। हमें ड्रामा का राज स्पष्ट कर त्रिकालदर्शी बनाते और हमें ज्ञान के बड़े बड़े गोले देकर माया दुश्मन पर विजय प्राप्त करने की शिक्षा भी देते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 3 अक्टूबर 2022 के बाबा के मधुर महावाक्यों को। शिव बाबा को याद करने से क्या फ़ायदे होते? ताकत मिलती, पाप विनाश होते, राज्य भाग्य मिलता, 21 जन्मों के लिए झोली भरती। क्या होने से क्या होता है? मुरली सुनने से रिफ्रेश होते, बाप के आने से हम धन के बनते, ज्ञान धारण करने से भविष्य प्रिंस बनते, आप समान बनाने से बाप से इनाम मिलता, ज्ञान के गोले मिलने से माया दुश्मन पर जीत पाते, ड्रामा के राज को समझने से बेफिक्र बादशाह बनते, बेहद का खेल समझने से बड़ी समस्या भी हल्की बन जाती, अच्छी तरह धारणा कर आप समान बनाने से बहुत खुशी रहती। संगम युग पर हम बच्चे क्या करते हैं? हेल से हेवन में जाते, अपनी तकदीर बनाते, माया दुश्मन पर जीत पाते, पवित्र बनकर वापस जाते, अपने लिए राजाई स्थापन करते, जीवन मुक्ति धाम में जाने का पुरुषार्थ करते, गॉडली स्टूडेंट लाइफ में पास होकर ट्रांसफ़र हो जाते, योगबल से अपने लिए राज्य भाग्य लेने का पुरुषार्थ करते, पुराना हिसाब किताब चुकतू कर 21 जन्मों के लिए ज्ञान योग से अपनी झोली भरते। संगम युग पर हम बच्चे क्या बनते हैं? धन के, जगत जीत, मनुष्य से देवता, स्वर्ग के मालिक, भविष्य महारानी। संगम युग में क्या क्या होता है? बाप रचना रचते, गीता का पाठ बजता, बाबा के धाम में जाते, राजधानी स्थापन होती, हम बहुत खुशी में रहते, हम सो का मंत्र मिलता, भक्ति की भटकन से छूट जाते, शिव बाबा से हमारी सगाई होती, हेवनली डीटी किंगडम स्थापन होती, पुराना हिसाब किताब खलास होता, बाप से ज्ञान के बहुत बड़े बड़े गोले मिलते, बुद्धि में सारे ब्रह्मांड और सृष्टि की नॉलेज आती।
Aaj ki Murli के अनुसार कंट्रास्ट की बातें इस प्रकार हैं। दिन में है राजाई, रात में है धमचक्र। मनुष्य मुक्ति में जाना चाहते, हम जीवन मुक्ति में जाते वाया मुक्ति धाम। उनकी बुद्धि में यात्रा पर जाते समय चार धाम रहते, हमारी बुद्धि में सिर्फ एक परम धाम है। वह अल्पकाल के लिए बड़ी तनख्वाह लेते, यहाँ हम अपने लिए 21 जन्मों की प्रारब्ध बनाते। वह सेना राजा रानी के लिए मेहनत करती, हम अपने लिए माया पर जीत पहन 21 जन्मों की बादशाही लेते। हम कौन हैं? ब्राह्मण, गुप्त सेना, हीरो पाटधारी, रूहानी योद्धा, बेफिक्र बादशाह, शिव बाबा के पौत्रे, ब्रह्मा बाबा के बच्चे। नंबरवार मुख्य यादगार किस किस के हैं? शिव बाबा, सूक्ष्म वतनवासी ब्रह्मा विष्णु शंकर, मनुष्य सृष्टि में संगम युगी जगतम्बा जगत पिता और हम शिव शक्तियाँ, सतयुग में लक्ष्मी नारायण। पहले क्या और बाद में क्या? रात दिन, कलयुग सतयुग, मुक्ति जीवन मुक्ति, अनेक धर्म एक धर्म, ब्रह्मा की माला रुद्रमाला। हम बच्चों को किन बातों को धारणा में लाना है? मुरली के नोट्स ज़रूर लेने हैं। नंबर वन पास होकर स्कॉलरशिप लेनी है। अमृत वेले मुरली सुनकर फिर पॉइंट रिपीट करनी है। राजयोग से अपना पुराना हिसाब किताब चुकतू करना है। खुशी में रहने के लिए आप समान बनाने की सेवा करनी है। ब्रह्मा बाप के दिल पर चढ़ने के लिए ज्ञान योग में तीखा बनना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। ऊंचे ते ऊंचा बाप हम ब्राह्मण आत्माओं को, हीरो पार्टधारी एक्टर्स को नंबर वन पढ़ाई पढ़ाते, नंबर वन लक्ष्य देते, तो हमें भी ब्रह्मा बाप के दिल पर चढ़ने के लिए और नंबर वन बनकर स्कॉलरशिप लेने के लिए ज्ञान योग में तीखा जाना है। ओम शांति।